हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? सब अच्छे ही होगे। दोस्तों, आज जो मैं आपके सामने एक रचना लेकर आई हूँ वो मेरे द्वारा लिखी हुई नहीं है, वो मुझे मेरी एक सहेली ने भेजी है और वो कविता हिंदी में है, काफ़ी बड़ी है, लेकिन मैंने उस कविता को छोटा करके हरियाणवी बोली में लिखा है। तो आज मैं आपके सामने पहले वो हरियाणवी बोली वाली एक रचना पेश करूँगी। उम्मीद है आपको वो पसंद आएगी। तो शुरू करती हूँ दोस्तों। उससे पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, आप लोग बहुत प्यार दे रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शहर खरीदे गाम बेच के, शहर खरीदे गाम बेच के, खरीद ली तनहाई सै, बेच दिया जीणे का ढंग भी, कीमत बहुत चुकाई सै। घर की शानों शोकत खातिर बेचा सै ईमान धर्म, बेच शांति खरीदा लालच, देखो कितनी महंगाई सै। घर की शानों शोकत खातिर बेच बेचा सै ईमान धर्म, बेच शांति खरीदा लालच, देखो कितनी महंगाई सै। गज खरीदे गज खरीदे बीघा बेचा, या कुणसी सौदाई सै। गज खरीदे बीघा बेचा, या कुणसी सौदाई सै। बड पीपल से कुणबे टूटे, नई पीढ़ी मुरझाई सै। रिश्ता में भी भरी चालाकी, या कुणसी चतुराई सै। गुड़ शक्कर सी मिठास छोड़ के, क्यों कड़वाहट सब में आई सै। पटसण आली खाट बेच के, गद्दां की रौनक छाई सै। नकली खाणा नकली बाणा, अलमारी में भरी दवाई सै। ना महक सुहावै सोंधी माटी की, ना महक सुहावै सोंधी माटी की, नकली खुशबू मन भाई सै। अर तोड़ दिया माटी का चूल्हा, गैस की रोटी खाई सै। दूध मलाई भावैं कोन्या, दूध मलाई भावैं कोन्या, कैडबरी मन भावै सै। पाणी छोड़ घड़ा का हमने, फ्रीज की ठंडक भावै सै। हलवे ख़ीर भी भावैं कोन्या, हलवे ख़ीर भी भावैं कोन्या, पिज्जा बर्गर आवै सै। रोटी भी इब बणती कोन्या, जौमेटो घर घर आवै सै। छोड़ खपरैल डाल्ये सैं लैंटर, छोड़ खपरैल डाले सैं लैंटर नींद कड़ै फिर आवै सै। दादी नानी की लोरी भी इब तो कुण बालकाँ नै सुनावै सै। छोड़ खपरैल डाले सैं लैंटर नींद कड़ै फिर आवै सै। दादी नानी की लोरी भी इब तो कुण बालकाँ नै सुनावै सै। गा - भैंसां की खत्म कहाणी कुत्ता पूंछ हिलावै सै। फोना में जब चाल्यें गाणें नींद बालकाँ न्यै आवै सै। भोलापण भी बेच कै अपणा मक्कारी मन भाई सै। खोखले सैं रिश्ते नाते या ए इब सच्चाई सै। बुझा दिए बरकत के दीपक बल्बां में रोशनी आई सै। बेच खाए संस्कार भी सारे खरीद ली बेहयाई सै, खरीद ली बेहयाई सै। दोस्तों, आपको कैसी लगी मेरी ये हरियाणवी बोली में रचना? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ इसी रचना के हिंदी वर्जन को लेकर अगली वीडियो में। तब तक राम राम।